नमस्कार, डीडीयूपी में आपका स्वागत है। चर्चा में कार्यक्रम लेकर उपस्थित हूँ मैं रामेंद्र सिंह। हमारे देश की संस्कृति ऋषियों मनीषियों के आश्रमों से निकलती है, जहाँ प्रकृति के साथ प्राकृतिक वातावरण में रहने की परंपरा थी। प्रकृति को सुरक्षित रखते हुए अपनी सारी जरूरतें भी उसी से लोग पूरा करते थे। राजा हो या प्रजा, सभी के बच्चे शिक्षा के लिए इन्हीं आश्रमों में रहते थे, जहाँ इन्हें प्रकृति के साथ तालमेल बैठाना और रहना सिखाया जाता था। हम उस देश के नागरिक हैं जहाँ नदियों को माँ, वृक्षों में देवताओं का वास, पहाड़ों में भगवान शिव का वास और पृथ्वी को भी हमने माँ का दर्जा दे रखा था। लेकिन समय के साथ ये संस्कृति हमसे दूर होती चली गई और भौतिक सुखों के लिए हमने प्रकृति को छोड़कर बड़ी बड़ी अट्टालिकाओं के साथ जीना शुरू कर दिया। हमने जल, जंगल, जमीन सभी को जबरदस्त नुकसान पहुँचाया है। इन पर आश्रित रहने वाले जीव जंतुओं को हमने समापन के करीब ला दिया है। अब हमारा जीवन भी इस खतरे की चपेट में है, तो भी हम सोचने को तैयार नहीं हैं कि कैसे पर्यावरण बचाया जाए, आज पर्यावरण को कैसे सुधारा जाए। इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर डीपी सिंह साहब हैं, भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं पर्यावरण विज्ञान के, और पर्यावरणविद हैं डॉक्टर बी आर सिंह साहब। चूंकि प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री दोनों लोग पर्यावरण को लेकर के गंभीर हैं, लगातार चाहे जापान रहा हो, चाहे अमेरिका रहा हो, चाहे भारत के हिस्सों में रहा हो, प्रधानमंत्री जी को लगता है कि पर्यावरण को बचाया जाना चाहिए। पिछले जो मन की बात कार्यक्रम है उसमें भी उन्होंने किसानों से अपेक्षा की है कि पराली जलाना बंद करें, इससे पॉल्यूशन होता है और शहरों के करीब जो धुंध इकट्ठी होती है उससे नुकसान होता है, लोगों को नुकसान हो रहा, सांस लेने में दिक्कत हो रही। ये सारे विषय हमारे साथ हैं। डीपी सिंह साहब, शुरुआत हम आपसे करेंगे। क्या पर्यावरण का असंतुलन मानव जीवन के लिए घातक सिद्ध हो रहा है, उसके बाद भी हम सचेत नहीं हो रहे हैं?
देखिए, बुनियादी चीज ये है कि व्यक्ति जो है प्रकृति से अलग नहीं है।
जी।
समस्या वहीं शुरू होती है जब हम प्रकृति को अलग चीज मानते हैं और व्यक्ति के सुख सुख के लिए संसाधन के रूप में उसको हम देखते हैं।
हम्म। हम्म।
हम पहली बात तो उसको अपना हिस्सा नहीं मानते और हकीकत यह है कि हम पूरी तरीके से पर्यावरण से, अपने परिस्थितिकी तंत्र से बंधे हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई भी हलचल वहाँ पर जो अगर होती है,
हम्म।
सकारात्मक हो या नकारात्मक, वो हमारे जीवन पर उसका प्रभाव पड़ना ही पड़ना है।
हम्म।
इस बात को हमको समझ लेना चाहिए और जितनी जल्दी समझ ले उतना ही अच्छा होगा कि हम व्यक्ति, समाज, व्यक्ति पर और प्रकृति, ये सब अलग अलग चीज नहीं है, ये सब एक ही है और उसके हम एक अभिन्न अंग हैं।
जी।
उस पूरी प्रकृति का एक छोटा सा हिस्सा मानव है लेकिन हम अपने को मालिक मान लेते हैं और प्रकृति को ये मान लेते हैं कि ये हमारे उपभोग की चीज़ है बस।
हम्म।
तो सारी प्रॉब्लम सोच से ही शुरू होती है और हमारी ये विकृत सोच ही कि प्र, प्रकृति अलग चीज़ है, हमारे सुख, उसके प्राकृतिक संसाधन हमारे सुख उपभोग के लिए हैं और हम इससे अलग हैं।
हम्म।
यहीं से समस्या, जिस दिन हम ये मान लेंगे कि नहीं प्रकृति जो है हमारे के ही हम अभिन्न अंग हैं, जहाँ हज़ारों जहाँ हज़ारों लाखों जीव हैं इस धरा पर, उसमें से हम एक हैं।
हम्म। प्रकृति से ऊपर नहीं है हम। हम्म।
तो बाकी को हम नष्ट करके हम अपने जीवन की परिकल्पना ही कैसे कर सकते हैं? तो मुख्य हमारे ख्याल है कि हमको सोच अपनी बदलनी चाहिए और उसकी बहुत ही आवश्यकता इस समय है।
बिल्कुल। बिल्कुल, हमारे हमको सोच बदलने की आवश्यकता। महात्मा गांधी ने कहा था कि प्रकृति को पूरी दुनिया को देने के लिए सब कुछ है प्रकृति के पास, लेकिन एक आदमी की भी अनाधिकृत इच्छाओं की पूरा करने की शक्ति इस प्रकृति में नहीं है। इसलिए जो अनाधिकृत रूप से हम चीजों को ले रहे हैं वो तो हमको रोकनी पड़ेगी। बी आर सिंह साहब, एक सामाजिक सा सवाल है। पहले कक्षाओं में बच्चों को पढ़ाया जाता था कि पेड़ हमारे लिए क्यों जरूरी हैं, आप बागवानी करिए, आप पेड़ लगाइए, पेड़ों की जरूरत हमारे लिए क्यों। ये शिक्षा को हमने छोड़ दिया है। अब आप हम तमाम और शिक्षाएँ ग्रहण कर लें, हम कंप्यूटर पढ़ लेंगे, हम बाकी चीजें पढ़ लेंगे, लेकिन हम नेचर को नहीं पढ़ेंगे।
देखिए, हर एक शिक्षा जो है वो घर से ही निकलती है।
जी। हम्म।
पहला अगर देखा जाए तो हमारा संस्कार, जो पारिवारिक संस्कार होता था वो वहीं से शुरू होता था और वहाँ पर ये बताया जाता था कि इस प्रकृति के साथ, इस नेचर के साथ जुड़ना है।
जी। हम्म। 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 जी।
पेड़ पौधे घरों के आसपास लगाए जाते थे।
हम्म।
ये कभी कभी अगर पेड़ कहीं सूख गया, कट गया या कुछ हुआ तो कहते थे एक पेड़ की जगह चार पेड़ लगाओ।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप देखें कि हमारी जो भी सभ्यता रही है वो शुरू से ही प्रकृति के साथ जुड़ी रही है।
हम्म।
जैसा प्रोफेसर डीपी सिंह साहब बता रहे हैं कि देखिए बायोडाइवर्सिटी जो है पूरे, अगर हमारे पास चालीस हजार जीव जंतु इससे भी ज्यादा हैं तो उसमें मनुष्य तो एक है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
मनुष्य, हाँ ये कह सकते हैं कि जहाँ तक बुद्धिमत्ता है उसकी ज्यादा है।
हम्म।
वो सुख चैन की तरफ, भौतिक सुखों की तरफ बढ़ने लगा, प्रकृति को उसने छेड़छाड़ शुरू कर दिया और प्रकृति भी अपने को बैलेंस करने के लिए ये पर्यावरण का असंतुलन जो भी हुआ है उसको बैलेंस करने के तमाम विपदाएँ आपके सामने खड़ी हो रही हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल।
अब हमें आज की परिस्थिति देखिए, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय मुख्यमंत्री जी क्यों चिंतित हैं? कोई आज नहीं चिंतित हैं। आप इनको देखिए, ये तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी एक ऋषि के उसमें सामंजस्य में रहे हैं, पहले भी रहे हैं, प्रकृति से जुड़े रहे हैं, वो जा करके पहाड़ों में अपना जीवन बिताया है, उनको पता है क्या कैसे होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
वो पूरे विश्व को एक दिशा देना चाहते हैं।
हम्म।
उसका उदाहरण मैं ये देना चाहूँगा, अगर उन्होंने 30 नवंबर से 12 दिसंबर की अगर आप देखें फ्रांस की समिति जो हुई थी 2015 में, तो एक ही देश था जिसने कहा, और वो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी थे, कि हम दो परसेंट कार्बन का रिडक्शन करें, कार्बन को घटाएँगे।
हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म। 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 बिल्कुल।
ये कहाँ से उत्पन्न हुआ था?
हम्म।
ये हमने अपने इस भौतिक सुखों में जो चीजें बढ़ाई हैं, जिसमें हम हमेशा कहते हैं कि 30 से 32 परसेंट तो हमारा कंट्रीब्यूशन वाहनों का है, जो वाहन आज हमारे लिए एक उपयोगी चीज हो गई है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और उसके बाद अगर देखें तो हमारे औद्योगिकरण जो हुआ है वो चौंतीस परसेंट, तो अगर सत्तर परसेंट इसी का है, आप पराली जलाने का अगर चौदह परसेंट जोड़ देते हैं, अन्य का ग्यारह परसेंट जोड़ देते हैं, भवनों का सत्रह परसेंट जोड़ देते हैं, तो आप देखिए कहाँ पहुँचे हुए हैं।
जी। हम्म।
आपके पास सबसे बड़ा जो वो है औद्योगिकरण, अनाप शनाप तरीके से बढ़ाना, उसको संयोजित ये नहीं किए कि इसके साथ क्या चीज जोड़ दे कि प्रकृति में इसका दुष्प्रभाव न पड़े।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम अगर वाहन लगा रहे हैं, वाहन चला रहे हैं, वाहन की संख्या बढ़ा रहे हैं, तो उससे निकलने वाला हाइड्रोकार्बन जो धुआँ है, जो carbon dioxide, carbon monoxide, methane, जो भी निकल रहा है, वो कैसे उसको हम समाप्त करें, इसको कहीं सोचा भी नहीं गया।
हम्म। जी। हम्म।
जबकि हमारी जिस समय गाड़ियाँ और ये नहीं थी, सड़कों के किनारे पेड़ लगते थे। आज बता दें जितने हाईवे और ये चल रहे हैं क्यों नहीं लगा रहे हैं? अगर तीन रो लगा दें तो पूरा पूरा कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन इसी से हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
इसका एक उदाहरण अभी हम देना चाहेंगे आपको।
जी जी।
मैं बड़ा उससे सूक्ष्म उससे अध्ययन करता हूँ।
जी।
ये आपने तेईस किलोमीटर आपकी शहीद पथ बनी, शहीद पथ के बीच में आप देखें शहीद पथ बना हुआ, बीच में थोड़े थोड़े से फ्लावरिंग के वो लगा दिए गए।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
आप ये बता दिए कितनी बार पानी दिया गया, हमें नहीं लगा शुरू में पानी दिया गया।
हम्म। हम्म।
आज के वृक्ष को, वृक्ष का रूप वो श्रब जो है वृक्ष के रूप ले रहे हैं, कहाँ से?
हम्म।
क्योंकि उस पर गाड़ियाँ दौड़ रही हैं।
हम्म।
गाड़ियाँ जो दौड़ रही हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन, वो खुराक उन पेड़ों के लिए है, वो ऑक्सीजन कन्वर्ट करके दे रहे हैं।
हम्म।
तो अगर ये चीज आपको यहाँ प्रदर्शित हो रही है, मैंने तो अपना एक प्रोजेक्ट बनाया, माननीय प्रधानमंत्री जी को भेजा है कि इसको हम तीन रो में अगर कर दें, जितनी जितना एक्सप्रेस वे और बना रहे हैं इनके भी लिए वहाँ जोड़ दें, तो हम ये कार्बन जो क्रिएट कर रहे हैं वो तो बिल्कुल ही समाप्त हो।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
ये सोच होनी चाहिए।
बिल्कुल सही सर।
प्रकृति की छेड़छाड़ जो हुई है और जो हम जीव जंतु और भी हैं वो विलुप्त हो रहे हैं। क्यों विलुप्त हो रहे हैं? इसी कारण हो रहे हैं कि हम मानव जाति जिसको बहुत कहते हैं ज्ञान है, उस ज्ञान से हमने पूरे अपने ऋषिकुल के परंपराओं को समाप्त कर दिया।
परंपराओं को समाप्त।
वो कोई दिशा देने वाला है तो भारतवर्ष ही है।
बिल्कुल ये ये
और ये आगे आज ये सोच बदल गई।
बिल्कुल।
अमेरिका जैसे कंट्री में भी इतने तूफान आ रहे हैं, इतने हुरिकेन आ रहे हैं, इतने सुनामी आ रहे हैं, वो बारिश अंधाधुंध होता हो जाती, पंद्रह पंद्रह दिन वहां बर्फबारी हो जा रही, धरती फट जा रही है।
हम्म। बिल्कुल।
ये जब विपत्तियां आएंगी, नेचुरल है कि लोगों को बाध्य होना पड़ेगा और उधर बाध्य होके कहीं न कहीं हमारी लीड हो रही है।
हम्म। बिल्कुल।
हमारे चिंतक जो हैं, जो हमें रास्ता दिखाने वाले, वो भी जुड़े हुए हैं।
हम्म।
सारे स्कूल कॉलेजेस में अब इस के तरफ लोगों का झुकाव हो, ध्यान दिया।
ध्यान जा रहा है। ये डॉक्टर बी आर सिंह साहब थे जिन्होंने तमाम अमेरिका में आने वाली जो परेशानियां हैं, जो जिस तरीके से तूफान आए, बर्फ गिरी, उसको पहले से इन्होंने कोट किया था कि ये ये होगा। जाहिर है कि वैज्ञानिक है तो यही बताएंगे हम लोगों को। डीपी सिंह साहब, नदियों पर आपने बड़ा काम किया है। ये पर्यावरण के हिस्से में जब हम करते हैं तो जंग, जल, जंगल, जमीन तीनों की बात आती है। हम जल प्रदूषण को कैसे सही रख सकते हैं, क्या तरीके हैं और हम कितना गंदा कर चुके हैं अब तक?
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं और हमारा मानना है विशेष रूप से जिस ढंग से हम लोग जल के प्रति आंख बंद कर लिए हैं, वो दिन दूर नहीं जब दूध का रेट और एक बॉटल जल का, पानी का जो है, अभी तो पंद्रह और बीस पच्चीस जो भी तीस दूध में अंतर है कुछ दो गुने का, वो अंदर समाप्त हो जाएगा और उसी रेट से ही खरीदेंगे लोग पानी भी, क्योंकि पानी के प्रति हमने हमेशा माना है कि जैसे सब कुछ समाहित करने वाला कोई जादुई तंत्र है।
हम्म। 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 हम्म।
वो जादुई तंत्र नहीं है, वो एक प्राकृतिक स्रोत है, संसाधन है। जब हमारा शरीर ही सत्तर प्रतिशत जल से बना हुआ है और बाहर से कोई भी जल ही लेके हम उसकी आपूर्ति करके वो रोज सत्तर प्रतिशत जल अपने शरीर में व्यवस्थित रखते हैं, तो निश्चित है कि प्रदूषित जल जितना ही हमारे शरीर में जाएगा, रोग व्याधि सब तमाम चीजें प्रकार की होंगी ही होंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमको जल के प्रति और जल की शुद्धता के प्रति जागरूक होना बहुत ही आवश्यक है। पिछले दस बीस सालों में आप होता क्या है कि हमने अपने बचपन में एक चीज गांव में देखी है, शादी ब्याह के समय कुएं का, कुएं की पूजा, पोखर की पूजा, नदियों की पूजा करके भले ही वो रिचुअलिस्टिक वे में एक धार्मिक उसका स्वरूप देखे, लेकिन एक संदेश दिया जाता था, आप इन सब से दूर नहीं हैं, आप इसके ही एक हिस्से हैं।
जी। पूजा पूजा की जाती थी, बिल्कुल। हाँ। सही। संदेश संदेश देते थे। हम्म। हम्म। इससे।
ऐसा हमारे बचपन में हमने देखा है, अब गांव में अभी भी होता है, अन्य जगहों पे मातृ पूजन, मिट्टी पूजन, हर चीज।
हम्म। अभी भी होता है, बिल्कुल। हम्म।
तो जल को इतना महत्व दिया गया, गंगा जल को तो अत्यधिक महत्व दिया गया, लेकिन जल को बहुत अधिक महत्व दिया गया।
हम्म। जी बिल्कुल। जी।
और उस स्रोत को आज हमने क्या किया है कि हम अपनी जीवन पद्धति की वजह से ज्यादा प्रदूषित किए हैं।
हम्म।
और जीवन पद्धति और उसके अलावा ये जो आपका अंधी अंधा औद्योगिकीकरण है तो ये दोनों ही उसके लिए उत्तरदायी हैं।
औद्योगिक। हम्म।
अब बताना क्या है कि कानपुर के पास क्यों गंगा प्रदूषित ज़्यादा होती हैं, तमाम इंडस्ट्रीज़ हैं, सब अपना कचरा उसी में हाँ, गंगा उसके बाद वो नाला बन जाती है।
अभी भी आप कह रहे थे कि कानपुर तक तो गंगा है। बिल्कुल।
तो इसीलिए और लोग कहते हैं कि नहीं, जल के अंदर एक बहुत प्राकृतिक गुण है कि समय और दूरी के साथ बहते बहते वो अपना सेल्फ प्योरिफिकेशन, स्वयं शुद्धिकरण करता है।
साफ़ साफ़। जी।
लेकिन स्वयं शुद्धिकरण की प्रक्रिया का एक रेट है, एक नियत रेट है, और अगर हम प्रदूषण के रेट को चार गुना रखेंगे स्वयं शुद्धिकरण के रेट से, कभी कोई जल स्रोत शुद्ध होगा?
बिल्कुल। हम्म। हम्म। तो फिर तो नहीं नहीं बिल्कुल।
कभी नहीं होगा। तो हमको इन्हीं सब चीजों पे ध्यान रखते हुए कुछ तो उद्योगों पे लगाम लगानी चाहिए, लेकिन उसका वो कितना पालन करते हैं इसका एक सरकार की तरफ से एक वो होना चाहिए कि उसको जरूर मॉनिटर किया जाए, देखा जाए कि, कि, कि हाँ जो जो हाँ जो शर्तें लगाई गई हैं उन शर्तों का पालन हो रहा है कि नहीं।
हम्म। बिल्कुल। कि जो कमेटी निर्णय दे रही है, जो सुझाव दे रही है वो। हम्म।
वो जिले स्तर पे जहां भी या प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड है तो ये दोनों की ड्यूटी बनती है कि वहां जाके देखें कि क्या वाकई करती हैं, लेकिन ये हर ढंग की बेईमानी करते हैं।
हम्म। बिल्कुल। चलिए, यही किए होते तो यहाँ हम ना होते कम से कम। <laughs> अगर जिन इन एजेंसियों पर जो जिम्मेदारियां हैं, अगर इन्होंने सही जिम्मेदारी से काम किया होता तो शायद इस पॉल्यूशन पर हम चर्चा नहीं कर रहे होते जिसकी गंभीरता प्रधानमंत्री कर रहे थे।
जी।
बी आर सिंह साहब, अभी जैसे ही सर्दी का मौसम चालू हो रहा, शहरों में एक धुंध आ जाती है, चलना मुश्किल हो जाता है, सांस लेना मुश्किल हो जाता है।
जी। जी। जी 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 जी।
इसके बचाव के तरीके क्या हैं? एक तो कम टाइम में कैसे आदमी बचे, और दूसरा लॉन्ग टाइम में इससे कैसे बचा जा सकता है, क्या तरीके हैं?
हाँ। जी।
क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने जो पराली जलाने की बात की, उसके बाद उन्होंने कहा कि ये सांस लेने में लोगों को दिक्कत होगी, ये धुंध रहेगी, तो ये एक बड़ा संकट का कारण बन सकता है।
जी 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 जी। अब इसको अगर आप रामेन जी ध्यान दें तो इसी पर चर्चा में ही मैंने जिक्र किया तीन साल पहले भी कि इसका कारण, पहले तो कारण ही पता करना चाहिए हो क्या रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
कभी हम पराली पर आ जाते हैं, कभी हम आते हैं कि नहीं दिवाली का पटाखा छूट गया है, कभी ये तो स्रोत ऐसे हैं जो मोमेंट्री होते हैं दो चार दिन के लिए।
हम्म। हम्म। समय स, स, हाँ बिल्कुल।
लेकिन अगर इसको आप देखें ये आज का नहीं है, जो अभी हमने स्रोत बताए कि दो औद्योगिकरण और वाहनों की संख्या में जो वृद्धि हुई है अनाप शनाप, जिस पर कोई रोक नहीं है और जिसकी वजह से हाइड्रोकार्बन इतने निकल करके वो एक स्थान बना चुके हैं।
हम्म। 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 हम्म।
वो आसमान में आज अब ये समझिए 15 से 20 किलोमीटर दूरी पर आपको एक सघन बादल के रूप में एकत्रित हैं। और जो भी डेली आप निकाल रहे हैं कहीं ना कहीं धीरे धीरे ऊपर ही जा रहा है।
हम्म।
जैसे मौसम सेट होता है, चाहे वो आपका जाड़े का सेट हो, चाहे गर्मी का आप उधर फरवरी मार्च से सेट हो, आपको ऊपर से जैसे वो उसकी बूंदें थोड़ी सी भी रात में बढ़ती हैं, वो धीरे धीरे उन कणों को नीचे ला देती हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
आप एक टनल के फॉर्म में और जो भी एयर क्वालिटी है इतनी कम हो जाती है। आप बताइए चार से से चार सौ बीस कानपुर का हो जा रहा है, तीन सौ बाईस आज यहाँ आका गया है।
हम्म। हम्म।
तो ये air quality index two P M two point five का जो साठ होना चाहिए पर्टिकुलर मैटर, आज स्थिति ये है कि वो चार से हो जाए, चार से बाईस, सात सात गुना, तो आप कैसे उसमें आगे अपने जीवन को बढ़ा सकते?
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
इसका मुख्य कारण यही। अब आइए कैसे इस पर हम नियंत्रण करें या कैसे नियंत्रण एक बहुत लंबा प्रोसेस है, लेकिन मोमेंट्री नियंत्रण हो सकता है।
हम्म। हम्म।
देखिए होता क्या है, अगर हम आर्टिफिशियल रेन, हम पहले हम बता रहे हैं कि तीन साल पहले हमने कहा था क्यों नहीं इसको छतों से पानी करके मोमेंट्री हम पानी को छिड़काव करें, चारों तरफ सड़कों पर पानी फैलाएं, कुछ न कुछ कण जो हैं आके एब्जॉर्ब हो जाएं, कम से कम सांस लेना दूभर नहीं होगा आदमी के।
हम्म। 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 बिल्कुल।
सघन जो है सबसे बड़ा खतरा दो लोगों को हो रहा है, दो बच्चों को 20 से 25 परसेंट बच्चे जो है दमा के रोगी हो रहे हैं इस उम्र में, और बुजुर्ग तो किसी दिन वो गिर सकते हैं, किसी तरीके से हो सकते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल।
ये कार्य जरूर करना चाहिए। आज अभी देखिए हम महसूस करने लगे हैं, लेकिन अभी पिछले साल हमारे माननीय मुख्यमंत्री ने आदेश दिया नगर पालिका चारों तरफ पानी का छिड़काव ये वो सब चल रहा था, अभी बिल्कुल शांत।
हम्म। हम्म। हम्म।
कितना कंस्ट्रक्शन से कितनी धूल उड़ रही है, कितना डेली वाहनों की संख्या पिछले साल से इस समय कितना बढ़ गए, तो ये क्यों नहीं किया जा रहा?
बिल्कुल। उस समय कहा गया था कि निर्माण भी आप बंद कर दीजिए। जी।
ये सरकार को चिंतन करना। आप ये बता रहे हैं, हम आड इवेंट की बात कर रहे हैं, हम वाहनों की संख्या क्यों नहीं कम करते हैं डेली उपयोग की?
हम्म।
लोगों क्यों नहीं सामूहिक रूप में वाहनों के लिए प्रतिबंधित करते हैं कि आप एक तरफ जा रहे हैं, क्यों नहीं दो चार लोग अपना शेयर करके चलें?
हम्म।
ये सब चीजें जो कि लागू करने की बात है, प्रशासनिक अमला जो है इस पर कोई न कोई निर्देश जारी करे शासन और इसको उसको उस पर चिंतन करे।
हम्म। बिल्कुल।
ये कोई आज की बात, अगले साल और ज्यादा बढ़ के, मैं आपको बता दूं हर साल ये बढ़ता जाए, जैसे इसकी सघनता बढ़ती जाए ये होता जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म। तो हर साल हम बढ़ाते चले जाएंगे। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन इसके क्षणिक जो मोमेंट्री जो ये दिक्कतें बढ़ रही हैं महीने दो महीने की, इसको कंट्रोल किया जा सकता है।
हम्म। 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 देखिए ये ये लंबे समय की बात नहीं कर रहे हैं we are Singh साहब, ये कम समय की बात कर रहे हैं कि कैसे कम समय में इसको रिकवर कर सके। लेकिन ये किस क्या क्या दिक्कतें हो रही हैं, बच्चों के साथ क्या होगा, बूढ़ों के साथ क्या होगा, वो उन्होंने बताया। और इसके लिए केवल सरकार जवाबदेह जिम्मेदार नहीं, हम आप सबकी जिम्मेदारी।
डीपी सिंह साहब, जंगलों में लगातार जो अनुपात होना चाहिए उसको हम तोड़ आए हैं, उससे बहुत आगे चले आए हैं। पेड़ हम लगाते नहीं हैं। पेड़ अगर लगा देते हैं तो लोगों को लगता है कि सरकार की ज़िम्मेदारी है कि पेड़ को पानी डाले, सांस उनको भी लेनी है, लेकिन ज़िम्मेदारी ये जो ये जो मन में मानसिकता आ गई, नहीं साहब सरकार करे हमारी ज़िम्मेदारी नहीं। हमारे यहाँ कहा जाता था गाँव में कि भाई पेड़ लगा दीजिए, जो पेड़ लगाता है वो बड़ा अच्छा आदमी होता है क्योंकि दूसरों को फल मिलता है। अब तो सांस लेना मुश्किल हो रहा है, हम जंगल की तरफ़ जो जंगल का कम हुआ है उसको कैसे बढ़ाएँ हम?
देखिए, जंगलों का अतिक्रमण तो जो लोकल आबादी होती है वही शुरू करती है पहले, लेकिन उनके द्वारा उतना नहीं हो किया जाता है जितना चोरी छिपे जंगलों की कटाई और लकड़ियों के कमर्शियल पर्पस से, उद्देश्य से किया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये कहना कि जंगल के आदिवासी लकड़ी काटने गए या कभी छोटी मोटी टहनी काट दिए, उससे जंगल नहीं खत्म हो रहा है।
हम्म, बिल्कुल सहमत है।
जंगल को हमारी सरकारों की दुर्व्यवस्था की वजह से ये जितने वहाँ के वो होते हैं, ठेके वाले दार होते हैं, कमर्शियल पर्पस से बेचने के लिए, वो कहीं कहीं तो हमने सुना है, तो देखा तो नहीं है कि वो क्या करते हैं कि उसको बोरर लेकर के बोरिंग करके उसमें टॉक्सिक मटेरियल, विषाक्त मटेरियल डाल के इंजेक्ट करके पेड़ को सुखाते हैं और सुखा सूख जाने के बाद उनकी आराम से नीलामी हो जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सूख नहीं गए, उनको सुखा दिया गया, तो मार दिया गया।
सुखा दिया, उनको मार दिया गया, बिल्कुल।
तो मारने के बाद उनको खरीद करके वो अपना वो व्यापार धंधा चलाते हैं।
हम्म। जी जी।
उसका सबसे बढ़िया उपाय यही है कि जो लोग उसके फायदे लेते हैं, बेनिफिशरीज हैं, वो लोग ही उसके संरक्षण करें।
हम्म।
सरकार से ही सारी उम्मीदें नहीं रखा जाए तो अच्छा है।
बिल्कुल।
जैसे चिपको मूवमेंट वगैरह पहाड़ों में चलाया गया, को पेड़ों को काटने नहीं देते हैं इस ढंग का, एक तो ये हो गया।
हम्म। हम्म।
दूसरा क्या है कि जितने पेड़ कटे, जैसे अभी डॉक्टर साहब थोड़ी देर बाद पहले कह रहे थे, दरअसल हम सड़कों का जो चौड़ीकरण कर रहे हैं, पुराने पचास साल पहले के जो पेड़ लगे थे उनको काट के ही तो हो रहा है।
हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो क्या उनकी सेवा शर्तों में जो कंपनियाँ कर रही हैं उनकी शर्तों में हम डालते हैं, क्योंकि हम तो इन्वायरमेंटल क्लियरेंस उनको देते हैं, तो हम जब देते हैं उनको शर्तें कि आप इतने पेड़ लगाएँगे ही लगाएँगे, लेकिन वो इंस्पेक्शन के तीन दिन पहले कुछ पौधे ले आके डाल देना और फिर उसके बाद वो छोड़ देना, पानी कौन देगा, अब प्रश्न वही आता है।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म। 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 हम्म।
तो इसकी एक व्यवस्था
फॉरेस्ट विभाग में भी अगर पेड़ काटने के लिए आप अनुमति मांगिए तो कहते हैं कि एक पेड़ काट रहे हो, दो लगाइए तो हम अनुमति देंगे।
परिवर्तन की
वो दिखते हैं क्या पेड़?
हरे हरे पेड़ काटने के लिए, लेकिन जो अगर सुखा के काट रहे हैं तब तो उसके लिए कोई ऐसी वो नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो
बिल्कुल, ये, ये पर्यावरण एक बड़ा विषय है और उसकी चर्चा हमने दो वैज्ञानिकों के साथ की, तमाम चीजें आपकी समझ में आई होंगी। जाहिर है कि पर्यावरण को लेकर के जो खामियाँ हैं उनको रोका जाए और हम आप सबकी ज़िम्मेदारी है कि पर्यावरण को बचा के रखें, क्योंकि इसी से जीवन बचेगा, नहीं आप अगली पीढ़ी को जीवन नहीं दे के जाएँगे। इस चर्चा को यहीं विराम देते हैं, लेकिन पर्यावरण के प्रति सचेत बने रहें, इस ज़िम्मेदारी के साथ इस चर्चा को छोड़ के जा रहे हैं। आप दोनों लोगों का बहुत बहुत आभार। नमस्कार।